Hey guys, welcome to another video. आज को हम बात करने वाले हैं कोस्ट गार्ड रैली भर्ती दो हज़ार बाईस बैच के बारे में। जी हाँ दोस्तों, नाविक और डीवी और जीडी के पोस्ट जो है वो आपको देखने को मिलेगा। इस वैकेंसी के अंदर क्या क्या डिटेल्स आई है, क्या एज लिमिट है, क्या दौर है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, कैसे इसको अप्लाई करना है, क्या डॉक्यूमेंट लगानी है, कब से स्टार्टिंग है, कब तक लास्ट डेट है, ये सारा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय लेते हुए। अगर आप देख रहे हो तो लाइक जरूर करना इस वीडियो को। So guys, Indian coast guard के ओपन रैली की रिक्वायरमेंट की नई नोटिफिकेशन आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़े नोटिफिकेशन है। जो लोग इंडियन कोस्ट गार्ड की यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं, जो लोग वैकेंसी की वेट कर रहे हैं, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। बात करते हैं सबसे पहले डिटेल्स के बारे में, इसकी डिटेल्स क्या क्या होगी। तो ऑर्गेनाइजेशन बोर्ड नेम की बात करें तो कोस्ट गार्ड आपको देखने को मिलेगा। पोस्ट नेम की बात करें यहाँ पर तो नाविक, डीवी और जीडी कांस्टेबल के आपको पोस्ट देखने को मिलेगा, यानी कि जनरल ड्यूटी और डोमेस्टिक ब्रांच के अंदर। वैकेंसी की बात करें तो ओपन रैली वैकेंसी है। जॉब के लिए डिफेंस की जॉब आपको देखने को मिलेगी। Job location all over India, पूरे इंडिया के अंदर आपको कहीं पर भी जॉब प्रोवाइड की जाएगी। Who can apply, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट्स, पूरे भारत के बच्चे इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। एग्जाम सेंटर की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया, कहीं पर भी आपका इंडिया के अंदर आपका जो है एग्जाम जो है वो लिया जा सकता है। बात करते हैं यहाँ पर डिटेल्स के बारे में, तो यहाँ पर जो है जेंडर की बात करें यहाँ पर तो ओनली फॉर मेल होना चाहिए, वो भी अनमैरिड कैंडिडेट्स। वहीं इसके अंदर बात करते हैं एप्लीकेशन मोड के बारे में, तो ऑनलाइन मोड है। जी हाँ दोस्तों, अपने फ़ोन से आवेदन कर सकते हो, आपका आवेदन जो है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो जाएगी। बात करते हैं यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी के बारे में, तो कोई चार्ज आपसे नहीं मांगी जा रही है, ना ही ओबीसी के लिए ना ही एसटी के लिए, यानी कि सारे के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज आपको नहीं यहाँ पर पे करना पड़ेगा। बात करते हैं यहाँ पर एज लिमिट के बारे में, जो आपसे एज लिमिट जो मांगी जा रही है वो मिनिमम आपका होना चाहिए वो सेवनटीन ईयर, यानी कि सत्रह साल। मैक्सिमम की बात करें तो पच्चीस साल। अगर आप सत्रह से पच्चीस के बीच बिलोंग्स करो या फिर इस एज लिमिट के अंतर्गत आते हो तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वहीं आपको एज में आपको जो है वो छूट देखने को मिल जाएगी। बात करते हैं यहाँ पर जो है पेमेंट के बारे में, आपको जो सैलरी मिलेगी वो इक्यावन हज़ार सात सौ पर मंथ स्टार्टिंग होगी, यानी कि ट्रेनिंग पीरियड से। इसके अंदर जो आपसे मांगी जा रही है वो education qualification only for tenth pass, किसी भी बोर्ड से हो, किसी भी स्कूल से हो, किसी भी राज्य से हो, आप अप्लाई कर सकते हो। हर सब्जेक्ट के अंदर आपको थर्टी मार्क्स होना चाहिए, यानी कि थर्टी परसेंट। बात करते हैं यहाँ पर जो है कोस्ट गार्ड की जो यहाँ पर फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगी वो आपसे मांगी जा रही है। हाइट जो होना चाहिए आपका वो एक बासठ सेंटीमीटर। वहीं आपका चेस्ट के बात करें पर तो पैंसठ प्लस फाइव सेंटीमीटर, यानी कि पैंसठ से सत्तर, और जो नॉर्थ जोन से हैं उनके लिए एक साठ जो ये हाइट आपसे मांगी जा रही है। रनिंग टेस्ट जो आपसे यहाँ पर मांगी जा रही है वो one point six six kilometre, वो भी सेवन मिनट के अंदर। जो यहाँ पर आपसे टेन पुशअप कराया जाएगा, ट्वेंटी स्क्वाट्स, जिसको उठक बैठक भी बोलते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस होने वाली है वो सबसे पहले आपका फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, रिटर्न होगा, डॉक्यूमेंट होगा, स्किल टेस्ट, उसके बाद यहाँ पर फाइनल मेरिट लिस्ट, यानी कि छः तरीके से आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, तभी आपका सिलेक्शन जो हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेगी। इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो photo and signature, light colour background, education certificate, domicile, caste certificate, और पैन कार्ड, आधार कार्ड में किसी आपको एक आईडी प्रूफ लगानी पड़ेगी। इस फॉर्म को कैसे अप्लाई करना, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप यहाँ पर देखकर अप्लाई कर सकते हो। Step by step Hindi English दोनों में यहाँ पर दिया गया है। कब से स्टार्टिंग है तो 15 दिसंबर 2022 से फॉर्म स्टार्ट हो चुकी है, 24 दिसंबर 2022 तक चलेगी। बहुत सारे बच्चों ने अप्लाई कर लिया है, बहुत सारे बच्चों का अप्लाई हो भी चुका है। नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है कहाँ से, तो यहीं से होगा, अप्लाई ऑनलाइन भी यहीं से होगी। तो मैं इस लिंक, जो इस वेबसाइट का लिंक है वो नीचे प्रोवाइड कर दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, या फिर गूगल में भी सर्च करके जा सकते हो, Sarkari government vacancy dot com search करना, आप पहुँच जाओगे यहाँ पर इस वेबसाइट पर और यहीं से आपका अप्लाई होगा। तो बस वीडियो एंड करते हैं, आते हैं साथ हो। जय हिंद, जय भारत।